So hi guys, कैसे हैं आप सब? मैं यूराज, आप सभी का इस नए वीडियो में स्वागत करता हूँ तो guys, आज के वीडियो में मैं आपके लिए फिर से एक नया Android ट्रिक लाया हूँ आज के वीडियो में मैं आपको ये दिखाने वाला हूँ कि किस तरीके से आप अपने कोई भी Android स्मार्टफोन पर Android 11 का जो emoji है उसको कैसे इंस्टोर कर सकते हैं तो यहाँ पर मेरे पास Poco iPhone है और System की बात करते हैं तो यहाँ पर मेरे पास MIUI 11 इंस्टोर किया हुआ है तो अभि guys मैं आपको सबसे बेवले तो emojis दिखा देता हूँ किस तरीके से आपको ये दिखने को मिलने वाला है तो यहाँ पर मेरे पास Android 9 है तो Android 9 का जो default में emoji आता है वो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाता है तो आपके पास कोई भी सिस्टम में कोई भी फोन है उससे फरकने परता बस उसको आपने रूट करना पड़ेगा क्योंकि रूट के बीना ये ट्रिक वर्क नहीं करेगा रूट हो जाने के बाद अभी आपको एक फाइल को डिस्किप्शन में जाके डाउनलोड कर लेना है इस मोडियूल का जो लिंक है और आपको डिस्किप्शन में मिल जागा तो वहाँ पर जाके आपको इसको डाउनलोड कर लेना है उसके बाद आपको Magic SK को open करना है यहाँ पर आना है उसके बाद यहाँ पर modules पर tap करना है और बस आपको यहाँ पर install पर click करके यहाँ पर आपको बस उसको select कर लिया है तो यहाँ पर हमने इस file को select कर लिया है आप ही बस आपको यहाँ से okay कर दिया है तो यह अपने आप ही install हो ज अभी आप देख सकते हैं कि emojis अभी चेंज हो चुका है, अभी आप इसको पूरे सिस्टम के अंदर यूज कर सकते हैं, WhatsApp है, Facebook है, या फिर Messenger है, कहीं पर भी आप इसको यूज कर सकते हैं, कोई भी आपको प्रोबलम नहीं होगा, तो इस तरीके से आप अपने कोई भी Android स्मार् पहली बार आए, तो जल्दी से जाके उसको सस्क्राइब के लिजिए, क्योंकि इस चनल पर मैं ऐसे ही नए-नए वीडियो लाता रहता हूँ, तो बस कैस आज का वीडियो यही तक था, मिलते हैं नए वीडियो में